हुआ है यहां जो घोल है मैंने बना के रख लिया है यह ने दो चममच फंजी साइड पाउडर डाला है एक लिटर में और इसे बनाए घोल बना के रख दीशिक तो इस पर अभी ट्रीट्मेंट मैंने तुरंत इंस्टेंट कल में लाई हैं उसे मुझे अभी कैसे कलम करने के पहले क्या करना पड़ेगा तो यहां यहां घोल है तो दोस्तों देखेगा यहां फंजी साइड मार्केट में कोई भी ब्रैंड कल आ सकते आप उसका जैसे एक लिटर में एक चम्मचा दो चम्मच दाल के घोल बना लीजिएगा और उसको आप डूबो लीजिएगा ऐसा और आप दो घंटे बाद में इसे इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको अगर से 25 से 30 दिन इस्तेमाल करना है तो इसे 12 से 14 गंटा है 15 गंटा आप इस्तेमाल कर लीजिएगा और दूबो के रखेगा उसके बाद में इसे निकाल कर गिले कपड़े में लपेट कर रख लीजिएगा और हलका पानी क्वाटन के क्लोथ पर मारते जाहिएग जब रात के वक्त समझो आप स्याम के वकत खोल के रख दीजिएगा पूरी सायान को कपड़े पर ओपनेट माउस प्यान में खुले भाग में ताकि जो वोस है और गिरते रहे फिर सुबह फिर कपड़े को लपेट कर इने फिर नमी बने रहे ऐसे जगम में बात्रों मोगर हैं तो फ्रूट के डंडल से एसी टिलिन ग्यास का रिसा होता है तो इसलिए यहां सायान कभी भी आप फ्रीज में न रखिए तो इस प्रकार इने आपको ट्रीटमेंट करके आपको इस्तमाल करना है तो और एक चीद बताना चाहूंगा यह जैसी डार्क काला जो भाग है यह फंगस है यह फंगस है तो इसे भी पैड़ा अंप यह जैसे पोह लिजीएगा यहां तो इसलिए दूपाना जरूरी होता है जनरली यहां छुपता वस्ता में होता है बाद में अक्टी हो जाती फंगस आमके पेड़ों पे वीविद प्रकार के फंगस रहती है तो यहां लकडियों पे रहती है तो इसके ऐसा घीश लीजिएगा बाद में आप इस्तमाल कर लीजिएगा तो आपका सक्सेस रेड भी आप कोई भी फंजी सैड मार्केट से मंगा सकते अनलाइन भी मंगा सकते हैं तो लोकल मार्केट से दे सकते हैं तो दोस्तों मैं इसे दो गंटा डूबो के रख रहा हूं तो थैंक